संवाद इस कार्यक्रम के प्रायोजक है Tata Steel Foundation. Tata Steel Foundation द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम संवाद की एक और नई कड़ी के साथ हाजिर हूं मैं रोशनी। स्वागत इस कार्यक्रम में आप सभी श्रोताओं का। आज हम आपको सुनवाएंगे एक ऐसे शख्स से हमारी बातचीत जो संवाद के अंतर्गत Samuday ke Saath कार्यक्रम के तहत आदिवासी डॉक्यूमेंट्री फिल्मों के माध्यम से आदिवासी रीति रिवाजों और आदिवासियत पर बनी फिल्मों को मेन स्ट्रीम फिल्मों की तरह लोकप्रिय बनाने का प्रयास कर रहे हैं। नाम है इनका Kumar Gaurav. कुमार आदिवासी रीति रिवाजों, जीवन शैलियों पर बनी फिल्मों को एक डॉक्यूमेंट की तरह प्रिजर्व करके जन जन तक पहुंचाना चाहते हैं। तो आइए सुनते हैं Kumar Gaurav से मीडियाकर्मी संजय प्रसाद की बातचीत।
कार्यक्रम संवाद में आपका बहुत बहुत स्वागत है Kumar Gaurav जी। जोहार।
जोहार।
Samuday ke Saath संवाद का एक पहलू है जिसके साथ आप जुड़े हुए हैं, तो आदिवासी और फिल्म, इसको लेकर आप लोग बात करते हैं, काम करते हैं, तो इसके विषय में हमारे श्रोताओं को कुछ विस्तार से बताएं।
जी, धन्यवाद संजय जी। सबसे पहले मैं जो हमारे तमाम श्रोतागण हैं उनसे, उनको भी जोहार, झारखंडी जोहार। अ, Samuday ke Saath एक ऐसी पहल है जो 2015 में अ, हम लोगों ने शुरू की थी। उसका मुख्य उद्देश्य यह था कि जो सिनेमा आदिवासी रीति रिवाज या आदिवासियों के ऊपर बनी है, उन सिनेमा को कैसे समुदाय तक पहुंचाया जाए।
बिल्कुल।
जनरली होता क्या है कि ऐसी सिनेमा जो होती है वो एकेडमिक बनी होती है और इनका जो स्क्रीनिंग होता है वो एकेडमिक स्पेस में होता है, पर ये कभी भी समुदाय के बीच ऐसी सिनेमा नहीं आ पाती है। तो इस चीज़ को लेते हुए 2015 में हमने शुरू किया Samuday ke Saath। दूसरी चीज़ हम लोगों ने ये कि हम लोगों को ऐसा लगा कि ये केवल फिल्में बनाने से नहीं होगा, उसको दिखाना होगा। तो जी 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 संजय जी, तो उसमें हम लोगों ने क्या किया कि फिल्म लेकर के झारखंड और उड़ीसा के सुदूर आदिवासी ग्रामीण इलाकों में हम फिल्में दिखाने लगे और फिल्मों के माध्यम से एक संवाद, एक चर्चा, एक चर्चा शुरू हुई, जो चर्चा उनके डेवलपमेंट इश्यूज पे थी, आइडेंटिटी पे थी, अस्मिता पे थी, जिनको बोल सकते हैं।
मतलब ये समुदाय के पास जाके उस मैसेज को दिखाना चाहिए। हम्म, हम्म, अस्मिता पे थी।
जी जी, और उन चीज़ों पर हम लोग बातचीत करना शुरू किए। तो ये Samuday ke Saath से हम लोग इनिशिएट किए। दूसरा एक पहलू यह था कि जनरली जो आदिवासी लैंग्वेज है, कल्चर है, ट्रेडिशन है, ये सब ओरली है, तो कैसे इसको डॉक्यूमेंटेशन को भी प्रेरित किया जाए, ऐसी उनके फोक कल्चर्स पर, उनके लैंग्वेज पे, रिलीजन पर, उनकी बातचीत को कैसे हम लोग डॉक्यूमेंट भी कर सकें।
हम्म, बिल्कुल।
तो इसको Samuday ke Saath ऐसे शुरुआत होती है। जी
तो ये जो आपका फिल्म में चित्रण होता है, कैरेक्टर्स होते हैं, तो इसमें आदिवासियत कितनी झलकती है और किस तरह से उनको आप पोर्ट्रेट करते हैं?
जी, ये एक समस्या रही है क्योंकि जो मेन स्ट्रीम सिनेमा है उसमें आदिवासियों को कैसे दिखाना है इस पर कई बार चर्चा नहीं होती है और Samuday ke Saath ये कोशिश कर रहा है कि इस स्टेरियोटिपिंग जिसको हम बोलते हैं उसको कैसे ब्रेक किया जाए, और ख़ास करके ये तब होगा जब ये कैमरा आदिवासियों के हाथ में भी होगा, वो भी फिल्में बनाएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जी।
जिन पर ये फ़िल्म बन रही है उनका चरित्र चित्रण वो खुद भी करें, उनसे जुड़े लोग आएँ आगे समाज में और वो बनाएँ, तो सही जो पिक्चर है वो उभर कर सामने आएगी लोगों के सामने।
जी। जी। बिल्कुल। जी, सामने आएगी। जी, बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
तो तो अब तक अ, कितनी सफलता मिली है या कितना काम कर चुके हैं?
जी, अ, 2015 से अभी तक करीब करीब 25,000 दर्शकों तक और 150 से ज़्यादा लोकेशंस पर हम फिल्में दिखाते हैं। अ, फिल्में दिखाते हैं, ये जो फिल्में बनी होती हैं ये पूरे भारत से हमारे पास आती हैं। मैं ऐसा भी कह सकता हूँ कि हमारे पास आज की डेट में करीब 100 से ज़्यादा फिल्में हैं जो आदिवासी रीति रिवाज और उनके जीवन शैली पर बात करती है। और ये film anthropological society of India बोले या फिर इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर बोले, उन वो हमें ये फिल्में देते हैं और फिर इन फिल्मों को लेकर के हम ग्रामीण इलाके तक जाते हैं, जन जन तक पहुंचाते हैं।
हुँ, हुँ। आप जन-जन तक पहुँचाते हैं।
जी, ये है Samuday ke Saath। जी।
और लोगों तक पहुँचना, फिर उनकी जीवन को फ़िल्मों के माध्यम से संजोना, डॉक्यूमेंटेशन करना, एक महत्वपूर्ण कार्य है जो इसमें आप लगे हैं।
जी। जी।
तो इसमें चुनौतियाँ भी बहुत आई होंगी, तो कैसे उनका सामना किया आपने?
जी, बिल्कुल। चुनौतियाँ ऐसी होती हैं कि अ, पहला ये होता है कि जहाँ हम फ़िल्म दिखाने जाते हैं वहाँ पर ना बिजली होती है ना इलेक्ट्रिसिटी की कमी होती है।
हुँ, हुँ।
लोगों को फ़िल्म दिखाने के लिए बुलाना, उनको ऐसा लगता है कि ज़रूर कोई एक्शन फ़िल्म चलेगी, बट हमारी फ़िल्म है <laughs> हमारी फ़िल्में उस तरह की एक्शन फ़िल्में नहीं होती।
ऐसी बातें नहीं होती।
हमारी फ़िल्में में रीति रिवाजों के बारे में बात हो रही है, असीमता पर बात हो रही है, लैंग्वेज पे बात हो रही है, म्यूज़िक पर बात हो रही है और एक मैसेज भी दिया जाएगा, वो उसके हिसाब से बात होती है।
और एक मैसेज उनको दिए देने का कोशिश किया जाता है।
तो ये एक दो चैलेंजेस होता है। एक और मेजर इंपॉर्टेंट चैलेंज होता है कि सिनेमा को इन, केवल एंटरटेनमेंट समझा जाता है, जबकि हमारा काम एज इंफोटेनमेंट है, यानी इंफॉर्मेशन भी है और एंटरटेनमेंट
हुँ। सूचनाप्रद भी होए और मनोरंजक भी है।
जी, मनोरंजन भी है।
संवाद में इस कार्यक्रम को 2015 में जोड़ा गया।
जी।
तब से लेकर आज तक 2023 तक ये जो कारवां चला आपका, ये कहाँ तक पहुँचा और भविष्य में क्या योजना है इसके विषय में भी कुछ संक्षेप में बताएँ।
जी। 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 जी, 2015 से 2023 करीब 7 साल 8 साल का हमारा सफ़र है और इस 8 साल के सफ़र में मैं बोलूँगा कि देश से, पूरे देश से जो भी डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग के प्रमुख डायरेक्टर्स हैं, जो एक्टर्स हैं, वो सब लोग हमारे एस के एस से जुड़े हुए हैं।
हुँ, हुँ।
अधिकतम आदिवासी फिल्म मेकर्स, मैं कहूँगा कि पूरे भारतवर्ष से आदिवासी फिल्म मेकर समुदाय के साथ से जुड़े हुए किसी न किसी रूप में, चाहे वो अपनी फिल्म भेजते हों, चाहे हमारे साथ गांव-गांव जाके फिल्में भी दिखाते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये एक सफ़र चलता रहा है। इस सफ़र में हम लोगों ने दो बड़े अच्छे काम भी किए हैं। पहला, हम लोगों ने पहली भारत में पहली मुंडारी फोकलोर है जिसका नाम सृष्टि कथा है, जो कि मेघनाथ एंड बीजूदा बहुत प्रसिद्ध नेशनल फिल्म मेकर हैं, उन्होंने रामदयाल मुंडा जी की एक किताब से उस कहानी को निकाल करके एक एनिमेटेड फिल्म बनाई थी जिसका नाम था सृष्टि कथा।
अच्छा।
दूसरा है कि हम लोगों ने एक और फिल्म बनाई है जो गुरुकोल लाको बोदरा जी पर है। तो गुरुकुल लाको बोदरा के जो हो लैंग्वेज है उसके ऊपर भी एक हम लोगों ने फिल्म बनाई।
हम्म हम्म।
ऐसे कई सारी फिल्में Samuday ke Saath में बनी हैं और इन फिल्मों को कई तरह से ख्याति भी मिली है। और आगे भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जब भी ऐसे डॉक्यूमेंटेशंस के सवाल आएंगे जैसे तो उस पर भी हम लोग काम कर सकें। तो ये सफ़र है। आने वाले समय में हमारा ये एक सोच है कि जो आदिवासी को के ऊपर फिल्म बनी है और ज़्यादा आदिवासी फिल्में बनाएं, अपनी अपनी बात रखें फिल्मों के माध्यम से, चाहे वो एडवोकेसी इशू हो, डेवलपमेंट इशू हो, जो भी हो, वो अपनी बातों को रखें, अपने कल्चर को रखें, अपने ओरल ट्रेडिशन को संभालें।
हम्म हम्म।
फिल्म सिनेमा का जो एक टूल है उस सिनेमा के टूल को यूज़ करके एक empowerment tool, as a empowerment tool उसको यूज़ करें।
बिल्कुल, इसका काफ़ी मन मस्तिष्क पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है ऑडियो विजुअल माध्यम।
जी।
Kumar Gaurav जी, अंत में हमारे श्रोताओं को आप क्या कहना चाहेंगे?
सारे श्रोतागण को ये कहना चाहूँगा कि जो सिनेमा है वो एक बहुत ही पावरफुल मीडियम है, एक पावरफुल टूल है अपनी बात रखने का, अपने विचारों को रखने का। और ये टूल, ये एक ये एक ऐसा कलम है जिससे अपने बारे में लिख सकते हैं, अपने बारे में लोगों को बता सकते हैं। इसका सही प्रयोग होना चाहिए और इस प्रयोग से हमारे झारखंड के और पूरे भारत के जितने भी आदिवासी गण हैं अपनी बातों को रखें। तो ये मैं संदेश देना
बिल्कुल, आप इस कार्यक्रम में आए, हमारी ओर से और हमारे श्रोताओं की ओर से जोहार।
जो।
अभी आप सुन रहे थे Kumar Gaurav से मीडियाकर्मी संजय प्रसाद की बातचीत। अब आइए आपको सुनवाते हैं संथाल समुदाय के फिल्म निर्देशक, संपादक और तकनीकी शिक्षाविद Bapi Murmu से संजय प्रसाद की बातचीत।
Bapi Murmu जी, कार्यक्रम संवाद में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जोहार।
जोहार सर।
आप चूंकि जमशेदपुर से ही हैं और फिल्म का निर्देशन से लेके उनका संपादन और कैमरा के पीछे का रोल, ये सब बखूबी निभा रहे हैं।
जी।
साथ ही साथ आप बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं स्थानीय मासकॉम जो यहाँ पे संस्था है उसके साथ जुड़कर।
जी हाँ।
तो ये जो फिल्म बनाने का सफ़र है आपका, ये कब से शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ, कैसे ये ख्याल आया कि हमको फिल्म निर्देशन से जुड़ना है या इसका एडिटिंग करना है या इस तरह की बातें, इस यात्रा के बारे में आराम से बताएं।
जी सर, सबसे पहले तो मैं फिल्म के क्षेत्र में आना नहीं चाहता था।
अच्छा।
ये वाक्य है साल 2011 तक की, ठीक है।
हम्म हम्म।
2011-12 तक मैं सोचता था मैं फिल्म में तो नहीं जाऊंगा। तब तक मेरा सपना था मैं कंप्यूटर इंजीनियर बनूं।
हम्म
2012 में जब मेरा इलेवेंथ में एडमिशन हुआ तो वहाँ के मेरे क्लास टीचर थे, उन्होंने मुझे एक फ़िल्म के वर्कशॉप में भेजा, ठीक है।
हम्म।
उस वर्कशॉप में जाने के बाद मेरा ध्यान आया कि नहीं, मैं फ़िल्म के तरफ भी जा सकता हूँ और तब से मैंने शुरुआत की कि नहीं, अब मुझे फ़िल्म की ओर ही जाना है।
अच्छा, तब से आपका रुझान इस तरफ हो गया।
और मैंने डिसाइड कर लिया कि रुझान आ गया।
तो किस तरह की फिल्म बनाते हैं आप?
मैं ज़्यादातर डॉक्यूमेंट्री फ़िल्में बनाता हूँ और शॉर्ट फिल्म्स भी बनाता हूँ।
अच्छा, तो विषय वस्तु क्या होता है आपके फ़िल्मों का?
हाँ, डॉक्यूमेंट्री फ़िल्मों की विषय वस्तु रहती है आदिवासी समाज और शॉर्ट फिल्म्स की हमारे आसपास जो भी समाज में हो रही है घटित घटनाएँ, वो टॉपिक रहता है।
हम्म। तो इस दौरान जो भी आप बना रहे हैं, तो आदिवासियों का जो चरित्र चित्रण होता है उसे कैसे करते हैं? क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो बाहर बैठ के आदिवासियों का चरित्र चित्रण वास्तविक रूप से नहीं उभार पाते। क्योंकि आप स्थानीय हैं और संताल समुदाय से आते हैं, और जब आप अपने समुदाय के ऊपर में कोई कार्य करते होंगे तो निश्चित रूप से वो कुछ अनोखा होता होगा, अंतर होता होगा बाकी लोगों से। तो क्या कुछ अंतर रखते हैं, इसके विषय में भी बताएँ।
हाँ सर, क्योंकि मैं खुद ही संताल समाज से हूँ तो मैं ज़्यादातर चीज़ों को अंदरूनी तौर पे जानता हूँ और वो कैसे होता है।
हम्म हम्म।
तो बाकी जैसे कोई बाहर से आए हैं बनाने के लिए तो उनको रिसर्च करना पड़ता है कि ये चीज़ होता कैसा है। पर वो मैं क्योंकि बचपन से देखते आ रहा हूँ तो मुझे उस चीज़ को बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, क्योंकि मुझे वो याद रहता है और मैं जानता हूँ।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
और मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ कि जो नेचुरल फॉर्म में वो होता है उसको वैसा ही दिखाया जाए, उसको सजाया ना जाए, क्योंकि सजाने से वो चीज़ बदल जाता है।
बिल्कुल, जो मौलिक चीज़ है उसे ही आप संजोना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं। वर्तमान में आप क्या-क्या कर रहे हैं, किस तरह से आ, काम कर रहे हैं, इसके विषय में भी कुछ संक्षेप में बताएँ।
वर्तमान में मैं फ़िल्म की एडिटिंग कर रहा हूँ। मेरी द्वारा एडिट की गई एक हिंदी फ़िल्म को पिछले साल कांस के लिए भी भेजा गया था।
अच्छा।
और साथ में मैं ज़्यादातर मैं प्रमुखता से संताली फीचर फ़िल्म पे अभी काम कर रहा हूँ, ठीक है। और दिसंबर में भी एक फ़िल्म की शूटिंग शुरू होने वाली है।
हम्म हम्म। अच्छा, और आप एडिटिंग भी खुद से करते हैं?
जी हाँ।
तो ये सब इक्विपमेंट्स, टूल्स वगैरह का कहाँ यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, ये सब भी कुछ बताएँ।
हाँ, एडिटिंग के लिए मैंने खुद का सेटअप अपने घर पे रखा है और क्योंकि मैं नहीं चाहता जाके काम कर रहे हैं तो वो समय की फ्लेक्सिबिलिटी नहीं मिल पाती है, क्योंकि मेरे घर पे ही सेटअप है तो मैं अपने समय अनुसार एडिट करता हूँ।
हम्म हम्म। बिल्कुल। तो ये एडिटिंग का कला जो है ये आप कहाँ से सीखे?
एडिटिंग का कला तो सर कुछ तो मैंने कॉलेज से सीखा।
हम्म हम्म।
कॉलेज के दौरान बहुत सारे वर्कशॉप्स भी किए मैंने, ऑनलाइन वर्कशॉप्स किए और साथ में यूट्यूब से भी जो ट्यूटोरियल्स अवेलेबल हैं और साथ में एक अपना टच जो है वो करते करते आया है मेरा।
हम्म हम्म। बिल्कुल, जब भी कोई आदमी कुछ काम में लगा होता है और लगातार करते रहता है तो उसमें महारत हासिल होती है।
जी।
तो संवाद से आप कैसे जुड़े और संवाद से जुड़ने के बाद कैसा अनुभव रहा आपका, उसके विषय में कुछ बताएँ।
संवाद से मैं सबसे पहले 2014 में ही जुड़ा था। संवाद का ही पहला साल था और मेरा मास कम्युनिकेशन का भी पहला साल था।
हम्म हम्म।
तो संवाद की टीम हमारे कॉलेज आई और 2014 में हम लोग संवाद में एज अ वॉलंटियर जुड़े, जहाँ हम लोग डॉक्यूमेंटेशन का काम करते थे।
अच्छा। हम्म हम्म।
मैं उस टीम का हिस्सा इसलिए था क्योंकि मुझे संताली अच्छे से आती थी, क्योंकि संवाद में काफ़ी सारे स्पीकर्स आने वाले थे जो संताली और दूसरे आदिवासी भाषाएँ पे अपना
बिल्कुल।
वक्तव्य रखना चाहते।
वक्तव्य रखना चाहते थे। तो क्योंकि मैं संताली जानता था और डॉक्यूमेंट मुझे इंग्लिश में करना था, तो इस वजह से मैं उस टीम से जुड़ा, संवाद से जुड़ा ऐसा रहा।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, संवाद में जुड़ने के बाद आपकी जो संवाद में तब से लेकर आज तक की जो यात्रा है, इसके विषय में बताएँ।
संवाद में मैं एज अ वॉलंटियर जुड़ा था 2014 में।
हम्म हम्म।
2019 तक में ऐसा सफ़र रहा है कि मैं फ़िल्मों की स्क्रीनिंग कमेटी का भी हिस्सा रहा हूँ और इस दौरान दो चार फ़िल्में सबमिट हुई और कुछ में हमें अवार्ड भी मिली है।
हम्म हम्म। वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपको अवार्ड भी मिली। अब आपका फ्यूचर प्लान क्या है, किस तरह से आप आगे काम करना चाहते हैं, उसके विषय में भी कुछ बताएँ।
मेरा फ्यूचर प्लान रहेगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आदिवासी टॉपिक्स पे documentaries बनाऊँ, शॉर्ट फिल्म्स भी बनाऊँ, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि ज़्यादातर आदिवासी टॉपिक्स में शॉर्ट फिल्म्स या documentaries बन नहीं रही है, बन भी रही हैं तो मौलिकता जो है वो नहीं दिख पा रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और मैं ये सब इसलिए बनाना चाहता हूँ कि आने वाले दिनों में हम लोग कुछ छोड़ के जाएं अपने आने वाले जनरेशन्स के लिए और मौलिक चीज़ें छोड़ के जाएं, ना कि बनावट वाली चीज़ें छोड़ के जाएं।
बिल्कुल, जो वास्तविकता है, जो आज हमारे जो रीति रिवाज है या और भी जो कुछ आदिवासी समाज की मौलिक जा-, जानकारियां हैं, उसे आप फिल्मों के माध्यम से संजोकर अगली पीढ़ी तक ले जाना चाहते हैं।
जी हाँ, संजो के रखना चाहता हूँ। जी हाँ,
ये तो बहुत अच्छी सोच है आपकी। हम उम्मीद करते हैं कि इसमें आप ज़रूर कामयाब होंगे और इसी तरह आप लगन से काम करते रहें और आगे बढ़ते रहें।
शुक्रिया।
हमारी शुभकामनाएं भी आपके साथ हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।
जोहार।
अभी आप सुन रहे थे संथाल समुदाय के फिल्म निर्देशक संपादक Bapi Murmu से संजय प्रसाद की बातचीत। तो श्रोताओं, आप भी संवाद के इस जनजातीय महासम्मेलन का हिस्सा जरूर बने और हमारा ये कार्यक्रम भी सुनते रहें प्रतिदिन इसी चैनल पर इसी समय। आप अपने सुझाव और अपनी प्रतिक्रियाओं के लिए हमें मेल कर सकते हैं। हमारा मेल आईडी है radio F M three nine zero at Gmail dot com. तो फिर मिलने के वादे के साथ अब रोशनी को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार। संवाद इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे Tata Steel Foundation.